देले चलते हैं, ओमर अब्दुल्ला कुछ, फारुक अब्दुला कुछ कह रहे हैं अब्दुला की हम बात आपको सुनाएंगे क्योंकि फारुक अब्दुला भी एक सीम है और जमू कश्मीर से आते हैं कदावर नेता है, उसी तरह से गुलाम नभी आजाद का भी कद उस राज्यो से एक बहुत बड़ा है, जिन्होंने एक नैशनल प्रिजन्स में अपने आपको स्थापित किया लेकिन जिस तरह से राहूल गांधी, सोनिया गांधी और साथी प्रियंका गांधी के ना होने के दोरान जो इस्तीफा दिया गया, उसको लेकर सवाल उठाए कॉंग्रिस की और से फारुक अब्दॉल्ला कुछ कह रहे हैं, सुने ज़रा बहुत करीब थे, इस खांदान के करीब थे मुझे हमें समझनी आती है कि ऐसा क्या हो गया है कि इन्हें इतना बड़ा फैसला देना पड़ा, वो चिठी जो इन्हें लिखी है मैंने अभी पढ़ ही नहीं है, क्योंकि मैं उस पर कोई बात करने ही सकता हूँ मगर ये ज़रूर कहूंगा, कि कई मेंबर्स जो हैं इस जमाद के, सीनियर लीडर्स मेरे खाल सो पार्टी आफ 23 थी या क्या था वो, 30 थे, 32, जिन्होंने उस वागे चिठी लिखी थी और ये कहा था कि साब इसमें इलेक्शन होने चाहिए, पार्टी को मजबूत करने के लिए और मैं समझता हूँ, वो भी एक मुद्दा होगा इनकी दिमाग में, कि वो इलेक्शन नहीं हुए जासर तभी कबार सहत इनसान को इजाज़त नहीं देता है, इनसान को सियासते मुस्तफि होता है, क्या ये वो मसला हो सकता है, ये कोई दबाव है सहत तो इनकी पहले भी बहुत खराब रही, कई दफ़ा फिर ठीक हो गए, अभी भी ये कोविड में मुलवश थे, मगर मैं नहीं समझता हूँ, ये मैं समझता हूँ सियासी मसला है, इनको ये लगा कि इन्हें वो महबत और वो प्यार नहीं मिल रहा होगा, जो पहले था, जो इतबार इन पे था, वो नहीं था, कुछ हो सकता ऐसा, मैं समझता हूँ, इसके सवा मैं कुछ जानता नहीं हूँ, कि मैंने आजाद साब से बात की नहीं, मझे आजाद साब के मन की बात पता नहीं है, आगे क्या करें ये भी पता नहीं है, ज़रूर, इसमें कोई श्यक नहीं है कि Congress को एक दख्का लगा तब से ही जब से वो 32 लोगों ने वो चिठी लिखी तब से ही दख्का लगा है ऐसी बात नहीं है मगर पहली में दख्का लगा है अगर आपको याद होगा मिसेज इंदरा गांधी के वक्त में जब मुराजी भाई चले गए मुराजी भाई बात कदावर लीडर थे और संघर्ष में इंदुस्तान की आजादी में सबसे बड़ा रोल उनका भी है मगर अगर बार अच्छे नेता कोई पार्टी छोड़ते हैं यह पार्टी में डिफेक्ट है अब आज गुलानवी इजाद साफ चोड़ गए जोत्रया सिंधिया पहले चोड़ गए ते मैं चोड़ गया आरपियन सिंग जी छोड़ गए जयतिन परशाज जी चोड़ गए कल जैविर शेरगिल जी चोड़ गए तो हम वो लोग हैं जिन्होंने अपने खून से पसीने से कॉंगरस को सिंचा अगर हम लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं इसका मतलब यह कहिन कहीं कॉंगरस पार्टी इस पिनिश्ट और मैं अगर यह कहूँ कि सेफ डिस्ट्रक्शन पे और सुसाइडल मोड पे कॉंगरस पार्टी तो बात गलत नहीं होगी